Donepezil Donepezil को हम यूज़ करते हैं अल्जाइमर की ट्रीटमेंट में। अब अल्जाइमर्स डिजीज़ में होता क्या है कि जितने भी एसिटाइलकोलिन सक्रीटिंग न्यूरॉन्स होते हैं उनकी डेथ होने लग जाती है। ये एज रिलेटेड भी हो सकता है, ये एक्साइटो टॉक्सिसिटी रिलेटेड भी हो सकता है, जिसकी वजह से एसिटाइलकोलिन के लेवल्स जो हैं वो ड्रॉप कर जाते हैं। सो अगर अल्जाइमर्स को ट्रीट करना है तो उसमें एसिटाइलकोलिन के लेवल्स को इंक्रीज़ करना होगा, या फिर जो डेथ हो रही है कोलिनर्जिक न्यूरॉन्स की उस डेथ को प्रिवेंट करना होगा। सो Donepezil क्या करती है, इट इज़ सेंट्रली एक्टिंग, यानी ये सी एन एस में एक्ट करेगी। एंटीकोलिन एस्ट्रेस एक एंजाइम होता है जिसे हम कहते हैं एसिटाइल कोलिन एस्ट्रेस। इसने करना क्या होता है कि एसिटाइल कोलिन को मेटाबोलाइज करना होता है into choline and acetate. So ये इस एंजाइम को ब्लॉक कर देगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि एसिटाइल कोलिन का जितना सारा मेटाबॉलिज्म है वो इनहिबिट हो जाएगा और एसिटाइल कोलिन के जो लेवल्स हैं वो इंक्रीज हो जाएंगे। सो जब एसिटाइल कोलिन के लेवल्स इंक्रीज हो जाएंगे तो हम कहेंगे कि हमने अल्जाइमर्स को ट्रीट कर दिया है। So donepezil is used in the treatment of Alzheimer's disease. It ameliorates the symptoms. It is a reversible inhibitor of acetylcholine esterase enzyme. तो अगर अल्जाइमर्स की पैथोफिजियोलॉजी की बात करें तो इसमें एसिटाइलकोलिन के लेवल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा कम होंगे। अब एसिटाइलकोलिन के लेवल्स क्यों कम है? क्योंकि यहाँ पर कोलिनर्जिक न्यूरॉन्स की डेथ हो रही है। अब ये डेथ किस तरह हो सकती है? ये एज रिलेटेड भी हो सकती है और N M D A mediated excitotoxicity की वजह से भी हो सकती है। सो इसमें जैसे जैसे कोलिनर्जिक न्यूरॉन्स की डेथ होगी तो जो ब्रेन टिश्यू है वो श्रिंक करता जाएगा हिप्पोकैम्पस और बेजल फॉरब्रेन एरिया से। इसके साथ साथ इम्पेयरमेंट होती जाएगी मेमोरी और लर्निंग प्रोसेस में। तो अगर नॉर्मली हम एक कोलिनर्जिक न्यूरॉन की बात करें तो क्या करेगा, एसिटाइलकोलिन को वेसिकल्स के अंदर पैक करेगा, देन सिक्रीट करेगा, वो एसिटाइलकोलिन जो है वो साइनेप्स में रिलीज होगी और दूसरी साइड पर जो पोस्ट साइनेप्टिक टर्मिनल्स हैं वहाँ पर जाएगी और जितने भी मस्कुरेनिक रिसेप्टर्स हैं उनको जाकर एक्टिवेट करेगी। अब यही एसिटाइलकोलिन साइनेप्स में मेटाबोलाइज हो सकती है by the help of acetylcholine esterase enzyme, जो कि इसको वापस चेंज कर देगा कोलिन में और एसिटिक एसिड में। और अगर एक्साइटोटॉक्सिसिटी की बात करें तो ऐसे न्यूरॉन्स जो कि ग्लूटामेट रिलीज करते हैं वो क्या करेंगे, ग्लूटामेट रिलीज करेंगे which is a neurotransmitter. Glutamate जो होगा वो N M D A receptors को एक्टिवेट करेगा, जिसकी वजह से कैल्शियम जो है वो सेल के अंदर एंटर होगा और एक्साइटोटॉक्सिसिटी होगी और अल्टीमेटली जो है कोलिनर्जिक न्यूरॉन्स की डेथ हो जाएगी। सो इस सब केस में हम डिफरेंट ड्रग्स जो हैं वो यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर किसी तरह हम एसिटाइलकोलिन एस्ट्रेज को ब्लॉक करते हैं by, by the use of donepezil, so इसकी वजह से क्या होगा कि एसिटाइलकोलिन ने जो मेटाबोलाइज होना था वो अब नहीं होगा, जिसकी वजह से एसिटाइलकोलिन की कॉन्सेंट्रेशन जो है वो इंक्रीज हो जाएगी और ये ज़्यादा से ज़्यादा रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट करेगा। या फिर हम क्या कर सकते हैं, मेमेंटीन दे सकते हैं।
अब ये मेमेंटीन क्या है? It's going to block the NMDA receptors जिसके ऊपर ग्लूटामेट ने आकर एक्साइट करना था। सो, इसने एन एम डी ए रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर दिया, जिसकी वजह से हुआ क्या है कि सोडियम और कैल्शियम की जो एंट्री है सेल के अंदर वो ब्लॉक हो गई है या कम हो गई है, जिसकी वजह से क्या हुआ है, कैल्शियम एंटर नहीं हो रहा है, एक्साइटोटॉक्सिसिटी नहीं हो रही है और सेल की जो डेथ है वो हमने प्रिवेंट कर दिया है। So by use of donepezil and memantine we can treat Alzheimer's disease. तो अगर फार्माकोकाइनेटिक्स की बात करें तो donepezil is given orally with half life of 70 hours, galantamine की हाफ लाइफ 7 आवर्स है और राइवास्टिग्मीन की हाफ लाइफ 1 एंड 5 आवर्स है। क्लिनिकल यूज़, Donepezil को हम यूज़ कर सकते हैं माइल्ड टू मॉडरेट अल्जाइमर को ट्रीट करने के लिए और इसकी वजह से लिमिटेड रिलीफ होगा सिम्टम से and it has no effect on the progression of disease. Donepezil के साइड इफेक्ट्स या टॉक्सिसिटी देखें तो उसमें हुआ क्या है कि एसिटाइलकोलिन के लेवल्स जो हैं वो इंक्रीज़ कर गए हैं, जिसकी वजह से पैरासिम्पैथोमाइमेटिक साइड इफेक्ट्स आएंगे, for example nausea, diarrhoea, vomiting, brady, increased gastric acid secretion, anorexia, weight loss and insomnia. तो फाइनली अगर सारे ड्रग्स को समराइज करें जिन्हें हम यूज़ कर सकते हैं अल्जाइमर्स की ट्रीटमेंट में, तो उसके दो ग्रुप्स बनेंगे। पहला group which is centrally acting यानी सीएनएस में काम करेगा, एसिटाइलकोलिन एस्टरेज एंजाइम ब्लॉकर, और इसकी वजह से होगा क्या कि एसिटाइलकोलिन के लेवल्स जो हैं वो इंक्रीज कर जाएंगे। और दूसरा ग्रुप होगा which is NMDA glutamate receptor blocker, जिसकी वजह से सोडियम और कैल्शियम का जो इन्फ्लक्स होगा वो डिक्रीज करेगा और नॉर्मली जो एक्साइटोटॉक्सिसिटी हो रही थी वो डिक्रीज हो जाएगी, जिसकी वजह से नॉर्मली जो, जो, जो कोलिनर्जिक सेल्स की डेथ हो रही थी उसको हम प्रिवेंट करेंगे और अल्टीमेटली क्या होगा कि कोलिनर्जिक सिक्रीशंस जो है वो इंक्रीज हो जाएंगी और हम कह सकते हैं कि अल्जाइमर्स को ट्रीट किया है। सो, पहला ग्रुप जो कि सीएनएस में एसिटाइलकोलिन एस्टरेज एंजाइम को ब्लॉक करेगा और एसिटाइलकोलिन के लेवल्स को इंक्रीज करेगा, this is rivastigmine, galantamine, donepezil और टैक्रिन। उसके अलावा जो दूसरा ग्रुप है जिसमें एनएमडीए रिसेप्टर ब्लॉकर्स है जो कि ग्लूटामेट रिसेप्टर को ब्लॉक करेंगे और कोलिनर्जिक न्यूरॉन्स की डेथ को प्रिवेंट करेंगे, उसमें आ सकता है मेमेंटीन।